प्रदेश भर में जो प्रवासी मजदूर है उनको बसों के जरिए भी भेजने की तैयारी की जा रही है। हमारे साथ हरियाणा कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा जी है। मंत्री जी, प्रवासी मजदूरों को लेकर लगातार कई तरह की परेशानियां आ रही थी, अब तैयारी की जा रही है कि बसों की मदद भी ली जाए, हरियाणा रोडवेज की बसें के जरिए लोगों को भेजा जाए, किस तरह की प्लानिंग है?
जो प्रवासी मजदूर जो रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं अपने स्टेट में जाने के लिए, और जो रजिस्ट्रेशन होते हैं उन्हीं को रेल के द्वारा और बसों के द्वारा उन प्रवासी मजदूरों को हरियाणा सरकार छोड़ने काम के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने जो हरियाणा के आसपास जो लोग 200 किलोमीटर 150 किलोमीटर की दूरी पे हैं और जिनने रजिस्ट्रेशन कराया है उनको हरियाणा रोडवेज पहुंचाने का काम कर रहा है। और नज़दीक के लोगों को हरियाणा रोडवेज करेगी और बाहर वाले जो रजिस्ट्रेशन कराया है जिन्होंने जो रेलवे के थ्रू, उनको भारत सरकार ने हर रेलवे के द्वारा छोड़ने का काम जैसे जैसे चल रहा है।
मंत्री जी, आपने कहा कि 150-200 किलोमीटर के दायरे वाले मजदूरों को रोडवेज छोड़ेगी, तो रोडवेज की क्या तैयारी है? क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग भी जरूरी है, संक्रमण ना फैले इसके भी कई जरूरी है, किस तरह की तैयारी है रोडवेज की?
नहीं, सब तरह की तैयारी है। जो जहाँ 52 सीटर 30 लोग बैठ के जाएंगे, सैनिटाइज के जाएंगे, अपनी तौलिया अपना जो भी फेस कवर है उसे करके जाएंगे और उनकी डिस्टेंस दूरी बना के ही बैठाया जाएगा। डिस्टेंस के तहत ही बस में सीटों बैठा कर दूसरा छोड़ा जाएगा। और ये फैसला प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने लिया है। डिस्टेंस दूरी बना के रखेंगे और जो रजिस्ट्रेशन कराएंगे, जिन रजिस्ट्रेशन आज भी बस छोड़ रही है हमारी, 4 दिन तक बसें छोड़ रही हैं, जो नज़दीक के आसपास दूसरे प्रदेश के जो प्रदेश के मुख्यमंत्री उनसे बात करने के बाद, जैसे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, राजस्थान के, हाँ सहमति, दोनों राज्यों की सहमति के साथ साथ अगर मुख्यमंत्री कहता है कहीं रेल के द्वारा कहीं बस के द्वारा छोड़ना,
मतलब दोनों राज्यों की सहमति, जिस राज्य में, हाँ, जो लोग बसों के जरिए जा रहे हैं, रोडवेज की बस जा रहे हैं, क्या उनका चेकअप हो रहा है, उसके बाद उन्हें बैठने दिया जा रहा है?
हाँ उनका चेकअप हो रहा है सारा, उनका डॉक्टरी चेकअप है तभी छोड़ रहे हैं, बिना चेकअप के बिना उसके हम नहीं भेज रहे।
तो हमारे साथ कैबिनेट परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा जी थे। उनका कहना है कि हरियाणा रोडवेज के जरिए भी 150-200 किलोमीटर के दायरे में जिन प्रवासियों के निवास हैं, जिन प्रवासियों के घर हैं, वहां उनको भेजा जा रहा है। इस पूरी प्रक्रिया में सोशल डिस्टेंसिंग और संक्रमण ना फैले इसका पूरा ध्यान रखा जा रहा है। Vinay Singh, total news, Faridabad.